साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप सबके चैनल the science top में। आज हम the science top में अपनी UPPSC की सीरीज या कह सकते हैं कि UPPSC 2024 की जो प्रीलिम सीरीज को उसको हम आगे बढ़ाएंगे और आप देखेंगे आज फिर से हम एक नया वीडियो लेके आए हैं जिसमें जो हम सेक्शन वाइज हम सब्जेक्ट वाइज हम सॉल्व कर रहे हैं। आज हमने फिर से एनवायरनमेंट का 2013 का पेपर उठाया है। उम्मीद आपको वीडियो ये पसंद आएगा। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है? पहली बात ये कि पारिस्थितिकी तंत्र होता क्या है, फिर जैविक घटक क्या होता है और इसमें से कौन सा उत्पादक घटक है। तो आपको पता होगा पारिस्थितिकी तंत्र में आपके जैविक और अजैविक दोनों घटक आते हैं। क्या आते हैं हमारे जैविक घटक? कोई भी जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है उसमें आपका जैविक घटक और आपका अजैविक घटक, जिसको क्या कहते हैं हम, बायोटिक कंपोनेंट और अबायोटिक कंपोनेंट। तो जो भी आपके जैविक घटक होते हैं इसमें सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिनमें भी जीवन है वो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म आ जाते हैं और इसमें आपके जो भी आपके नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, नॉन लिविंग, वो सारे आ जाते हैं। तो अब क्या बोला है, जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है? तो आप देख लीजिए इनमें से कौन सा जैविक घटक तो सारे दिख रहे हैं। उत्पादक, उत्पादक कहने का मतलब ये कि किसी इकोसिस्टम में जो ऊर्जा को उत्पादित करता है। तो आपको पता होगा इनमें जो हरे पौधे हैं ये क्या करते हैं, ऊर्जा को उत्पादित करते हैं सनलाइट के प्रेजेंस में, ये आपका फोटोसिंथेसिस करते हैं जिसे हम प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। और उसके बाद ये अपने अंदर फूड को स्टोर करते हैं, किसके फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में। प्लांट किसके फॉर्म में स्टोर करते हैं, स्टार्च के फॉर्म में। ठीक है, तो आप क्या कह सकते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक कौन सा है जैविक घटकों में, तो कहेंगे आप हरे पौधे। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। ठीक है, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन में बहुत आसान होता है, आइए देखते हैं। पहला हमसे बोल रहा है मरुस्थल शाश्वत ऊर्जा उत्पादन के प्रभावकारी स्रोत हो सकते हैं। ठीक है, आइए इसका कारण बोल रहा है जितनी ऊर्जा मानव जाति एक वर्ष में उपभोग करती है उससे अधिक ऊर्जा मरुस्थल 6 घंटों में सूर्य से प्राप्त कर लेते हैं। दोनों ही सही है। देखिए आपको पता होगा जब मरुस्थल होते हैं, मरुस्थलों के अंदर ये कंडीशन होती है कि बहुत तेजी के साथ वो गर्म होते हैं और बहुत तेजी के साथ वो ठंडे भी होते हैं। तो अगर उसकी इस एनर्जी का उपयोग करें तो हम अच्छी खासी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं या बहुत से अच्छे काम हम कर सकते हैं। तो बात बिल्कुल सही है कि जो मरुस्थल है ये शाश्वत ऊर्जा उत्पादन के लिए प्रभावकारी स्रोत हो सकते हैं। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। इसका कारण क्या है कि जितनी ऊर्जा मानव जाति, ह्यूमन बींग्स जितना एक वर्ष में उपभोग करती है सनलाइट की एनर्जी या जितनी एनर्जी कर सकते हैं, तो उतना पूरा एनर्जी वो 6 घंटे में सूर्य से प्राप्त कर लेते हैं क्योंकि बहुत जल्दी गर्म होते हैं। तो दोनों ही सही है और इसकी क्या कर रहा है, सही व्याख्या भी कर रहा है। आइए मिलाते हैं ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। तो पहले हमें सही मिल गया, आइए सही लगा के आगे चलते हैं। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नीचे निम्न में से कौन सा समूह ग्रीन हाउस प्रभाव को में योगदान देता है, मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए कौन सा इसमें इंपॉर्टेंट है। आइए थोड़ा समझते हैं पहले ग्रीन हाउस गैसेस होती क्या है। ग्रीन हाउस गैसेस ऐसी गैसेस होती हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट पहले समझ जाइए। जैसे मान लीजिए हमने एक कांच का पूरा बर्तन ले लिया, ठीक है, इसमें हमने कुछ गैसेस को रख दिया, जैसे मान लीजिए CO2 हो गया हमारा, CO2 हो गया, CH4, methane हो गया, ठीक है, इसी तरह आपका सल्फर डाइऑक्साइड, इस टाइप की गैसेस को हम रख देते हैं। तो इनके अंदर ये टेंडेंसी होती है कि सन से जो एनर्जी आती है, जो सन से हमारी एनर्जी आती है, तो उसमें से एनर्जी, कुछ एनर्जी को ट्रैप कर लेते हैं, बाहर छोड़ते नहीं है, जिसके चलते होता यह है कि धीमे धीमे इस पूरे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर या जिस इकोसिस्टम में मिलते हैं वहां का टेम्परेचर बढ़ने लगता है। और जब टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो एक टाइम ऐसा आएगा कि ग्लोबल वार्मिंग कॉज होगी, और जब ग्लोबल वार्मिंग कॉज होगी तो ग्लेशियर्स पिघलेंगे, नदियों में बाढ़ आएगी और जीव जंतुओं के लिए बहुत ही हार्मफुल हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने एक शीशे का पूरा चैम्बर ले लिया। अब दो तीन चैम्बर सपोज कर हमने ले लिया, एक में CO2 भर दिया, एक में अलग अलग गैस भर दी। तो आप देखेंगे कि सनलाइट जो आई, इन्होंने एनर्जी को एब्जॉर्ब किया, बट रिटेन जब किया तो पूरा नहीं रिटेन किया। जब पूरा नहीं रिटेन करेंगे, पूरा नहीं छोड़ेंगे आप, तो धीमे धीमे जो चैम्बर है इसका टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट होगा। तो ये भी आपका ग्लोबल वार्मिंग को दिखाता है। तो ग्लोबल वार्मिंग में कोई आपसे पूछे कि ग्रीन हाउस गैसेज में सबसे मुख्य कारण क्या है, तो आप सीधे बोलेंगे जलवाष्प। क्या बोलेंगे आप? जो जलवाष्प है वो ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा कारण है। इसके अलावा अगर गैसेस की बात करें तो CO2, CH4, फिर आपका sulphur dioxide, CO, carbon monoxide, सारे के सारे आ जाएंगे, ठीक है। आइए ऑप्शंस पे देखते हैं। पहला हमसे क्या बोल रहा है, अमोनिया तथा ओजोन। कह रहा है कौन सा प्रभाव में योगदान देता है, मतलब ज्यादा देता है। बी कार्बन मोनोऑक्साइड तथा sulphur dioxide, C carbon tetrafluoride तथा nitrous oxide, D carbon dioxide तथा मीथेन। तो मिल गया ना मैं, कार्बन डाइऑक्साइड और क्या मीथेन, ये दोनों ही मिल गया। ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। सर्वाधिक स्थायी पारितंत्र, ठीक है, पारितंत्र है ये, सर्वाधिक स्थायी पारितंत्र निम्न में से कौन सा है? ए मरुस्थल, बी महासागर, सी पर्वत और डी वन। तो याद रखिए पारितंत्र, पारितंत्र जो होता है वो जैविक और अजैविक दोनों घटकों से मिलकर बनता है, ठीक है। तो अब जो सबसे स्थायी पारितंत्र की बात करता है तो सीधे याद रखिएगा जो महासागर होते हैं, आपके ओशंस होते हैं, वो सबसे स्थायी पारितंत्र होते हैं, क्योंकि अभी भी देखेंगे आप तो महासागरों में प्रदूषण कम है, तो जो भी जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता कहते हैं, वो भी वहां बहुत अच्छे अमाउंट में, ज्यादा अमाउंट मिलती है। यही एक रीजन है कि सबसे स्थायी पारितंत्र आपके महासागरों को बोलते हैं। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। विलुप्त होने वाली प्रजातियों की सूचीबद्धता होती है, जो भी स्पीसीज हमारी विलुप्त हो रही है, ये खत्म हो रही है, तो उनको हम किसमें उनका डेटा हम किसमें रखते हैं? ऑप्शन हमारे पास है A red stock book, B red data book, C live stock book और डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये तो लगभग सबको पता होगा कि जो भी हमारी संकटापन्न है या वनरेबल है या कह सकते हैं विलुप्त हो चुकी हैं, इन सभी को हम रेड डेटा बुक पे हम पब्लिश करते हैं, ठीक है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे।
निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? क्या है महत्वपूर्ण रणनीति है, आपको ये बताना है। आपको पता होगा कि जैव विविधता कहते किसे हैं, जब एक छोटे या बड़े स्पेसिफिक एरिया में जब बहुत ज्यादा स्पीसीज में वेरिएशंस मिलते हैं तो हम कहते हैं हमारा जैव विविधता है, ठीक है। और इंडिया में अगर बात करें तो हमारा जो सेवन सिस्टर्स का एरिया है और केरला के पास जो पश्चिमी घाट का क्षेत्र है वहां पे जैव विविधता बहुत ज्यादा पाई जाती है, इसलिए इन दोनों एरियाज को हम हॉटस्पॉट भी कहते हैं बायोडाइवर्सिटी का, ठीक है। तो अब ये बोल रहा है कि सबसे उपयुक्त रणनीति क्या होगी? ए जैवमंडल रिजर्व, बी वानस्पतिक उद्यान, सी राष्ट्रीय पार्क और डी जंगली जंतु अभ्यारण्य। तो इस जैव विविधता को संरक्षण के लिए सबसे उपयुक्त मेथड होगा वो हमारा होगा जैवमंडल रिजर्व, क्योंकि जो भी आपके जैवमंडल रिजर्व बनाए जाते हैं ये जैसे मान लीजिए किसी शेर के लिए बना दिया गया या किसी चीता के लिए बना दिया, किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए जब हम बनाते हैं तो हम काम ये करते हैं कि जिस एरिया में मिलता है या जिस एरिया में है हम उसके चारों तरफ उसको हम रिजर्व कर देते हैं और बोलते हैं कि इस एरिया में कोई नहीं जाएगा। तो होता यह है कि जो उनका प्राकृतिक वास स्थान है वो सेफ हो जाता है, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हैं कि जैवमंडल रिजर्व करके हम जैव विविधता को हम संरक्षित कर सकते हैं, ठीक है, ना कि वनस्पति उद्यान बना के, क्योंकि जो बॉटनिकल गार्डन्स है हम बनाते हैं, हम वहां जानवरों को रखते हैं, so that's not a good for biodiversity, तुम्हारे बायोडाइवर्सिटी के लिए अच्छा नहीं है। नेशनल पार्क या जो आपका जू जो भी कहिए आप, ये सारे के सारे इसमें जो भी लगाते हैं हम आर्टिफिशियली लगाते हैं। इन सब में क्या करते हैं हम ऑर्गेनिजम्स को भी आर्टिफिशियली लेके आते हैं और जो पेड़ पौधे प्लांट जो भी कहे इसको हम आर्टिफिशियली लगाते हैं, so that's not good for biodiversity, जो कि बायोडाइवर्सिटी के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है। आइए, और जो जैवमंडल रिजर्व होगा इसमें जो भी चीजें होंगी वो स्वतः होंगी, इटसेल्फ ग्रो करेंगे, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, जैवमंडल रिजर्व। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूरो 2 मानक को पूरा करने के लिए अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा कितनी होनी चाहिए? जैसे हमारे BS4, इसमें हमारा क्या चल रहा है, BS6 चल रहा है, 5 तो आया नहीं, BS4 के बाद सीधे BS6 आ गया, ठीक है। इसी तरह यूरो 2 मानक, वहां पे यूरोपियन कंट्रीज में यूरो 2 मानक चलता है, जो कि जो पेट्रोलियम है या डीजल है उसमें सल्फर या अलग अलग सबस्टेंसेस के लिए वो उन्होंने अपना अपना स्टैंडर्ड बना रखा है, ठीक है। तो वहां पे यूरो 2 में जो सल्फर की मात्रा है वो आपका 0.05% या उससे कम ही होनी चाहिए, ठीक है। ये करंट में होगा उस समय, इसलिए ये क्वेश्चन बना होगा। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। जलवायु परिवर्तन का क्या कारण है, मीन्स क्लाइमेट चेंज का क्या कारण हो सकता है, क्या क्या कारण है? A green house gas, B ozone परत का क्षरण, सी प्रदूषण, डी उपयुक्त सभी। तो इसका सीधे आंसर आप दे सकते हैं उपयुक्त सभी, क्योंकि जो आपका क्लाइमेट चेंज हो रहा है ये ग्रीन हाउसेस गैसेस के चलते होगा। भाई ग्रीन हाउसेस बढ़ेंगे तो ग्लोबल वार्मिंग होगी, ग्लोबल वार्मिंग होगी तो हमारा क्लाइमेट तो चेंज होगा ही। ओजोन परत का क्षरण, जो हमारी ओजोन लेयर है अगर वो डिप्लीट करेगी, अगर वो पतली हो जाएगी, तो होगा ये कि ओजोन परत के पतले होने से जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज है वो अर्थ पे तेजी के साथ आएंगी तो डिजीज होंगी। इसके साथ साथ जो भी हमारे एक्वेटिक एनिमल है या जो भी पानी में रहने वाले हैं, जल में, थल में, कहीं भी रहने वाले ऑर्गेनिज्म है, उनके लिए भी हार्मफुल होगा। तो क्लाइमेट चेंज तो होगा ही, प्रदूषण तो आपके पता ही है कि क्लाइमेट चेंज के लिए बहुत ही बड़ा रोल है। तो क्या आंसर हो जाएगा हमारा? ऑप्शन 4। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन पदार्थ सार्वत्रिक तापन उत्पन्न करने में योगदान नहीं करता? देखिए यहाँ वर्ड दिया है योगदान नहीं करता, हम उसको छांटना है। ए सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड। इससे पहले अगर आपको ग्रीन हाउस इफेक्ट समझ में आ गया होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट या ग्रीन हाउस गैसेस का टर्म आपको समझ में आ गया तो आराम से आंसर दे सकते हैं। तो आपने देखा था ग्रीन हाउसेस के लिए कौन सी थी हमारी? मीथेन थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी और जलवाष्प। ये तो बिल्कुल आपका था ही, ठीक है। तो आप देखिए ये तीनों ही आपको मीथेन भी मिल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड मिल रहा है, जलवाष्प, तो ये तीनों तो नहीं होंगे। तो इसके अलावा बचा हमारा क्या? सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सॉरी नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड, तो ये नहीं होगा। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। मतलब कैसे एलिमिनेट भी कर सकते हैं ये भी आप देख रहे होंगे। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एजेंडा 21 की सही परिभाषा है? ए यह मानवाधिकारों की रक्षा हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्य योजना है, बिल्कुल सही है, बट सही तो नहीं है ना, देख लें एग्जैक्ट। सेकंड कह रहा है यह नाभिकीय निशस्त्रीकरण पर 21 अध्याय की पुस्तक है, नहीं ये तो गलत है। सी यह 21वीं सदी की विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है, ये हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। डी भी पढ़ लेते हैं। यह दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन जिसको सार्क कहते हैं कि आगामी बैठक के अध्यक्ष के चुनाव हेतु, तो बिल्कुल नहीं होगा, समझ गए होंगे आप, ठीक है। और नाभिकीय निशस्त्रीकरण से कोई मतलब ही नहीं है और मानवाधिकारों से कोई मतलब नहीं है। तो देखिए हल्का सा अगर आप कोरिलेट करना जानते हैं तो आराम से आप आंसर निकाल सकते हैं। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे अब। इकोमार्क योजना, इकोमार्क क्वेश्चन देखिए रिपीट हो रहा है। इकोमार्क योजना 1991 में उत्पादकों उपभोक्ताओं को ऐसे उत्पादों को खरीदने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु आरंभ की गई थी। तो एक क्वेश्चन आपका तैयार हो गया, इकोमार्क कब स्टार्ट की गई थी? 1991 में। जिनका पर्यावरणीय प्रभाव कम हानिकारक हो, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित उपभोक्ता उत्पादों में से कौन सा इस योजना के अंतर्गत सूचीबद्ध नहीं है? मतलब पहली बात इको मार्क होता है तो याद रखिए कि जो इको मार्क है, इको मार्क और एक होता है एग मार्क। तो जो एगमार्क है, ये जो एग से एग्रीकल्चर याद रखिए, जो भी हमारे कृषि योग्य जो उपज होती है उनको हम एगमार्क बोलते हैं, ठीक है। जैसे दाल चावल, जिसपे भी एगमार्क का साइन होता है तो हम ये समझ जाते हैं वो खाने योग्य, वो अच्छी चीज है। इंडिया में एगमार्क का साइन चलता है, ठीक है। तो इसी तरह जो इको मार्क है, इको मार्क जिन सबस्टेंसेस पर लगा होगा, इको मार्क जिन सबस्टेंसेस पर लगा होगा तो समझ जाइए कि इको से इन्वायरमेंटल, वो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होगा, तो हमारे पर्यावरण को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा, तो उनको हम इको मार्क देते हैं। इको मार्क किसको दे सकते हैं हम? साबुन तथा अपमार्जक बिल्कुल देते हैं, इसको देते हैं।
कागज तथा प्लास्टिक्स को भी देते हैं, क्योंकि इनके जो वेस्ट सब्सटेंस निकलते हैं वो इन्वायरमेंट में बहुत ज्यादा हैजार्डस चेंजेस ना लाए, उन्हीं को हम इको मार्क देंगे। सौंदर्य प्रसाधन तथा एरोसॉल इसको भी देते हैं। बट जो औषधीय एवं प्रतिजैविक है इसके लिए हमारा जो आईसीएमआर का, आईसीएमआर कह सकते हैं, आईसीएमआर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, या कह सकते हैं जो ड्रग और कंट्रोलर जनरल होगा, ठीक है, ड्रग और कंट्रोलर जनरल, उनके अंडर में आपका औषधियां एवं प्रतिजैविक मीन्स मेडिसिन और एंटीबायोटिक आएगा, ये आपका इसमें नहीं आएगा। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी बिल्कुल ही सही है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषण का जैव सूचक है, means which of the following is the bio indicator of air pollution. इसमें से कौन सा वायु प्रदूषण का एक जैव उर्वरक है? क्लास 6 से पढ़ते आ रहे हैं आप, फिर भी आंसर दे सकते हैं आप। A fern, B lichen, C money plant और डी अमरबेल। तो इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, लाइकेन। जो लाइकेन होते हैं these are the good conductor of, these are the good indicator of air pollution. ये एयर पॉल्यूशन के बहुत ही अच्छे इंडिकेटर होते हैं, क्योंकि जहां पे एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ही खराब होगा, जहां की एयर पॉल्यूटेड होगी, वहां पे आपका लाइकेन ग्रो नहीं करेगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर बी। लाइकेन के साथ साथ जो मास होते हैं वो भी इसके आंसर हो सकते हैं, बट चूंकि एक ही ऑप्शन है तो हम लाइकेन को ही लगाएंगे। आपको पता होगा जो लाइकेन होता है that is the it has a symbiotic relationship between the algae and the fungi. जो लाइकेन होता है ये आपका एल्गी और फंगी मतलब कवक और शैवाल के संयोजन से बनता है, सबोजता से बनता है, ठीक। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे अब। अम्ल वर्षा निम्नांकित द्वारा वायु प्रदूषण के कारण होती है, ठीक है, के कारण होती है। A carbon dioxide, B carbon monoxide, C methane और डी नाइट्रस ऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड। तो यह आपको पता ही होगा जो आपका अम्ल वर्षा है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हमारा क्या है, जो नाइट्रोजन ऑक्साइड है और जो सल्फर के डाइऑक्साइड है, जब ये वाटर के साथ मिक्सअप होते हैं तो फिर नाइट्रिक एसिड और फिर सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं, जो कि आपके कह सकते हैं कि एसिड रेन के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। यही एक रीजन है कि बोला जाता है कि एसिड रेन जो है, जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनके लिए तो हार्मफुल हो ही जाती है, इसके साथ साथ जो आपके मार्बल के मॉन्यूमेंट्स होते हैं, मार्बल के जो भी सबस्टेंसेस होते हैं उसके लिए भी हार्मफुल है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित में सही छांटना है, सही सुमेलित है। A biosphere reserve Edward Suess, B ये इको है, ये इकोसिस्टम, ए एपीडी कंट्रोल गलत है, इकोसिस्टम आपका एजी टांसलर ने दिया था, इकोलॉजी लेटर हो जाएगा, जैव विविधता, मतलब देख रहे हैं ये तीनों ही गलत है। सही हमारा क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व। जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व है इसको किसने दिया था हमारा, एडवर्ड सुइस ने। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
यूरो उत्सर्जन नियम उत्सर्जन के मानक हैं और ये एक वाहन से उत्सर्जन के लिए सीमा निर्धारित करने के पैकेज उत्सर्जित करते हैं, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही यूरो सेकंड का एग्जांपल देके बताया था। निम्नलिखित गैसों में कौन इसके अंतर्गत आच्छादित नहीं है, मतलब इसमें कौन सी ऐसी गैस है जो कि यूरो कार्बन मतलब यूरो मानक में नहीं आएगा। A carbon monoxide, B hydrocarbons, C nitrogen oxide और डी उपयुक्त सभी। तो आप ये देख रहे हैं इसमें सारे के सारे भाई यूरो के जो भी नियम बनेंगे, कह सकते हैं हमारे BS4 के भी BS6 के भी जो नियम बनेंगे उसमें हम सारी की सारी गैसेस को इंक्लूड करेंगे, हम एक भी गैस छोड़ेंगे नहीं जो भी हार्मफुल हमें दिख रहा है। भाई कार्बन मोनोऑक्साइड तो बिल्कुल आएगा, हाइड्रोकार्बन आपके बेंजीन जो भी हार्मफुल हाइड्रोकार्बन वो भी आ जाएंगे, जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं वो तो आ ही जाएंगे। तो हम क्या देंगे ऑप्शन हमारा, ऑप्शन हम देंगे कि भाई इसमें सारे के सारे, क्योंकि देखिए जो भी ग्लोबल वार्मिंग है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ऑप्शन हमारा क्या जाएगा, ऑप्शन डी बिल्कुल ही सही है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित वायु प्रदूषकों में से कौन रक्त धारा को दुष्प्रभावित कर मौत उत्पन्न करता है? ठीक है, ऑप्शन हमारे पास ए एस्बेस्टस धूल, बी कैडमियम, सी लेड और डी कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। क्योंकि जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, अगर आप ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड में हमारे बहुत सी चीजें होती है, इसमें आपका कह सकते हैं कि WBC, RBC, platelets तो प्लाज्मा होता है। तो उसमें जो RBC होती है, RBC के अंदर हमारा होता है हीमोग्लोबिन। क्या होता है हमारा हीमोग्लोबिन। जो हीमोग्लोबिन होता है दो चीजों से मिलकर बना होता है, एक हिम जो आयरन होता है और एक आपका ग्लोबुलिन प्रोटीन होता है। तो होता यह है कि जो आपका हीमोग्लोबिन होता है, जब ये आपका कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ जब आपका हीमोग्लोबिन मिक्सअप होता है तो ये आपका एक सबस्टेंस बनाता है जो कि टेम्पररी होता है, जिसको बोलते हैं हम कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बोलते हैं हम, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, जो कि बहुत ही हार्मफुल होता है और जो भी आपकी रक्त धारा है उसको दुष्प्रभावित कर देता है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। इसलिए बोला जाता है कि सिगरेट का सेवन कम से कम करिए, ना करिए। ठीक है, और ऐसे सबस्टेंस जैसे लकड़ियां ऐसे ना जलाइए, ऐसे कंडे ना जलाइए जिनसे कार्बन मोनोऑक्साइड का इमिशन होता है। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन द्वारा निम्नलिखित विकिरण अवशोषित किया जाता है। ये आपको पता होगा कि जो हमारी ओजोन लेयर होती है इसका काम ही क्या है कि जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज है उसको ये एब्जॉर्ब कर ले। ऑप्शन हमारे पास क्या है, ए अवरक्त इंफ्रारेड्स, बी विजिबल रेज मतलब दृश्य किरणें, सी पराबैंगनी किरणें और डी सूक्ष्म किरणें। तो आपको पता होगा जो भी हमारे वायुमंडल में जो उपस्थित होती हैं ओजोन लेयर, इसका काम ही क्या है, हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब कर ले और हमारे नीचे मतलब अपने ओजोन के नीचे वो अच्छी लेयर्स को भेजे, अच्छे कह सकते हैं कि इमिशंस की लाइट को भेजे। आइए हम अगला क्वेश्चन देखेंगे अब। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep learning, keep smiling. जय हिंद।